नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके एक नई वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ। तो ये क्वेश्चन हमको पूछा है रिदीप शर्मा जी ने। तो उनका क्वेश्चन है कि मैंने अपनी ज़मीन लीज पे ले ली है और मेरा लोन भी सैंक्शन हो चुका है, तो अब मुझे कितना टाइम लगेगा मेरा hydroponic farm सेटअप करने में, उसके बाद प्लांटेशन करने में और जो प्रोड्यूस है वो लेके harvest करके मार्केट में बेचने में। तो एक टोटल टाइमलाइन का उन्हें एक आइडिया चाहिए। तो समझते हैं इस पूरे प्रोसेस को। जनरली होता क्या है, जब भी आपका लैंड लीज हो चुका है, फिर आपका लोन सैंक्शन हो गया है, मतलब आपके पास पैसे अकाउंट में है और आपके पास लैंड लैंड आपका लैंड पार्सल रेडी है जहाँ पे आप hydroponic सेटअप करना चाहते हो। तो जब आपका लैंड पार्सल रेडी हो जाता है तो आपको सबसे पहले ध्यान देना है कि क्या ये लेवल लैंड है। अगर आपका लैंड लेवल है तो इमीडिएटली हम उस पर hydroponic सेटअप स्टार्ट कर सकते हैं। तो hydroponic सेटअप स्टार्ट करने के लिए आपको सबसे पहले पॉलीहाउस का सेटअप करना है, उसके बाद आपके अंदर के ए फ्रेम चैनल्स और उसके बाद आपका प्लम्बिंग का वर्क, और प्लम्बिंग वर्क होने के बाद आपका प्लांटेशन होगा। तो जनरली जब आपका hydroponic सेटअप कंप्लीट हो जाता है, ये कंप्लीट प्रोसीजर लेगा एक लगभग सात से आठ दिन का पीरियड लेता है सिर्फ आपका पॉलीहाउस सेटअप करने के लिए। उसके बाद के दस से पंद्रह दिन लगते हैं आपका पूरा एनएफटी चैनलिंग, वाटर रिक्वायरमेंट और प्लम्बिंग का वर्क कंप्लीट करने में। तो ये सारे सेटअप आपके कंप्लीट हो जाएंगे लगभग thirty five to forty days के अंदर। लेकिन पैरेलली जब भी आपका hydroponic सेटअप काम चल रहा है उसी दौरान आप आपका प्लांटेशन भी कर सकते हो। तो जनरल जैसे पंद्रह दिनों में आपका hydroponic सेटअप कंप्लीट हो गया, आपका जो प्लांट जो रेडी हो चुका है hydroponic सेटअप में इंट्रोड्यूस करने के लिए, आप उनका प्लांटेशन कर सकते हो। तो जैसे आपका प्लांटेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद तकरीबन प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है कि कभी-कभी कुछ प्लांट होते हैं जैसे कि पालक वगैरह हो गया, ये आपको डे थर्टी पे आपको ये harvest दे देंगे। लेकिन कुछ प्लांट होते हैं जैसे कि बेसिल वगैरह, ये डे फोर्टी फाइव डे फिफ्टी से प्लांटेशन जो harvest देना स्टार्ट करते हैं, लेकिन वो अगले सात से आठ महीने तक आपको harvest दे सकते हैं। तो आपको डिसाइड करना है कि कौन सा प्लांट आप यूज़ करने वाले हो आपके पॉलीहाउस सेटअप के अंदर और उस प्लांट का लाइफ साइकिल क्या है। तो जनरली जब मैंने सेटअप किया था तो मैंने इसको एक क्रॉस सेटअप किया था। मैंने किया था इसमें प्रोडक्शन रॉकेट लेट्यूस का और बेसिल का। तो जब भी मेरा प्लांट सेटअप कंप्लीट हुआ था उसके लगभग एक पंद्रह से बीस दिन के बाद मेरा रॉकेट लेट्यूस का प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका था जो मैं मार्केट में भेज रहा था, और उसके लगभग और पंद्रह दिन के बाद मेरा बेसिल प्रोडक्शन स्टार्ट हो चुका था जिसका मेरे को इनिशियल harvest चालू हो चुका था और जो मैं बिग बास्केट में बेचना शुरू कर दिया था। तो जनरली मुझे लगा था एक ढाई से तीन महीने का पीरियड कि जब मैं कंप्लीट एक लेवल वर्क जिसे बोलते हैं कि मैं कंटिन्यूसली मार्केट में भेज पाता था, ये अचीव होने में। फोर्टी डेज़ में मेरा harvest वगैरह स्टार्ट हो चुका था, मेरा harvest अचीव होना स्टार्ट हो चुका था, लेकिन वो बहुत ही कम मात्रा में था क्योंकि इनिशियल फेज था। मुझे every day almost four to five K G, मतलब बहुत ही कम मात्रा में लेकिन harvest मुझे मिल रहा था। और डे फोर्टी फाइव से डे फोर्टी फाइव के बाद लेकिन धीरे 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 as soon as I reach day fifty five to day sixty, तो साठवें दिन से मेरा लगभग fifty five to sixty K G production per day start हो चुका था हमारे hydroponic सेटअप से। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको फोर्टी डेज का पीरियड लेगा हाइड्रो कंप्लीट सेटअप कंप्लीट करने में। फोर्टी फाइव डेज से आपका harvest, इनिशियल harvest स्टार्ट हो जाएगा। डे सिक्सटी से आप इस दौरान आ जाओगे कि जब आप हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे आपका फार्म रन कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए क्वेश्चन और एक नए आंसर के साथ। Thank you.